Audio Jungle.
Hello friends, welcome to your own channel sure profit motivation. Friends, आज है 26 मार्च और हम डिस्कस करेंगे 27 मार्च यानी कल क्या BANKNifty के सपोर्ट एंड RESISTANCE रहने वाले हैं। फ्रेंड्स, Daily Analysis की वीडियो में हम डेली आइडेंटिफाई करते हैं कि नेक्स्ट डे BANKNifty के क्या सपोर्ट एंड RESISTANCE रहने वाले होते हैं। साथ में हम ये भी डिस्कस करते हैं कि उन RESISTANCE एंड सपोर्ट का यूज करके किस प्रकार से आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर डेली बेस पे आप हमारे वीडियो देखते होंगे तो आपको पता होगा जो भी RESISTANCE एंड सपोर्ट हम बताते हैं और साथ में जो भी आपको स्ट्रेटजी बताते हैं कि किस प्रकार से ट्रेड करना है, अभी तक वो 100% सक्सेस होती आई है। मार्केट में कुछ 100% नहीं होता है, लेकिन आप ओल्ड वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। हम जो भी आपको RESISTANCE एंड सपोर्ट बताते हैं वो एकदम प्रॉपरली वर्क करते हैं। आपके सामने BANKNifty का चार्ट प्रेजेंट है, इसमें हमने आधे घंटे की कैंडल लगाई हुई है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 24 मार्च को जो पहली कैंडल यहाँ पे फॉर्म हुई थी वो ये वाली कैंडल फॉर्म हुई थी। इसको थोड़ा सा हम जूम कर लेते हैं ताकि आपको यहाँ पर क्लियरली दिखाई दे सके। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पर देख सकते हैं 24 मार्च को पहली कैंडल ये वाली कैंडल फॉर्म हुई थी और हमने जो स्ट्रेटजी आपको बताई थी उस स्ट्रेटजी के अनुसार देख लेते हैं कि अगर आपने यहाँ पर हमारी स्ट्रेटजी का यूज़ किया होता तो आपको किस प्रकार से यहाँ पर प्रॉफिट हुआ होता। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमने आपको 24 मार्च के लिए RESISTANCE एंड सपोर्ट बताए थे वो आपके सामने यहाँ पर लगे हुए हैं। तो यहाँ से RESISTANCE से प्राइस ने ब्रेक लिया है। तो हमने यहाँ पर आपको बताया था, आप यहाँ पर देख सकते हैं ये RESISTANCE ने प्रॉपरली वर्क किया है, दो बार यहाँ से बाउंस बैक लिया है। हमने आपको बोला था कि अगर RESISTANCE से प्राइस टच करता है, टच करने के बाद में आपको आधे घंटे की कैंडल का वेट करना है। अगर आधे घंटे की कैंडल यहाँ प्राइस को टच करके अगर नीचे की साइड में यहाँ पर क्लोजिंग दे देती है, उस कंडीशन में आपको यहाँ पर हमने बोला था कि पुट ऑप्शन को बाई करना है। हमने आपको बताया था कि गलती से भी आपको यहाँ पर कॉल ऑप्शन को बाय नहीं करना है। आप ओल्ड वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इस कैंडल में यहाँ पर प्राइस टच किया, टच करने के बाद में इस लेवल पे यहाँ पर क्लोजिंग दिया प्राइस ने। तो क्लोजिंग देने के बाद में आप यहाँ पे देख सकते हैं फिर से प्राइस थोड़ा सा अप गया और फिर से हमारे RESISTANCE लेवल को टच करके उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कितनी अच्छी रैली आपको यहाँ पर देखने को मिली है। तो फ्रेंड्स, अगर आपने हमारी स्ट्रेटजी के अनुसार वर्क किया होगा तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर बहुत ही अच्छा प्रॉफिट निकल के आया होगा। अगर हम इसको कैलकुलेट करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, मान लीजिए आपने अगर यहाँ पर क्लोजिंग हुई और इस कैंडल पर आपने यहाँ पर पुट ऑप्शन को बाय किया होता तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कितनी अच्छी मूवमेंट आपको यहाँ पर देखने को मिली है। लगभग यहाँ पर 400 प्लस पॉइंट आपको यहाँ पर देखने को मिले हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं 400 प्लस पॉइंट का आपको यहाँ पर मूवमेंट मिला है। तो फ्रेंड्स, इसी प्रकार से डेली बेस पे हम जो आपको strategy and resistance and support बताते हैं वो प्रॉपरली वर्क करते हैं। तो जल्दी से हम डिस्कस कर लेते हैं कि कल क्या BANKNifty के RESISTANCE एंड सपोर्ट रहने वाले हैं 27 मार्च के लिए। हम फिर से यहाँ पर वन डे का चार्ट लगा लेते हैं और हम यहाँ पर कल के लिए RESISTANCE एंड सपोर्ट आइडेंटिफाई करेंगे। तो फ्रेंड्स, क्योंकि कल जो हमने आपको RESISTANCE एंड सपोर्ट बताए थे 24 मार्च के लिए, उसका ना तो यहाँ पर सपोर्ट का ब्रेकआउट हुआ है और ना ही यहाँ पर RESISTANCE को ही ब्रेक किया है। तो फ्रेंड्स, जो हमारे RESISTANCE एंड सपोर्ट रहने वाले हैं वो बिल्कुल सेम रहने वाले हैं जो 24 के लिए हमने आपको बताए थे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं BANKNifty ने 24 मार्च को यहाँ पर क्लोजिंग दिया है 39,395 पर। और फ्रेंड्स, हमारा जो पहला यहाँ पर सपोर्ट निकल के आ रहा है वो सपोर्ट यहाँ पे निकल के आ रहा है 39,200 पर। सेकेंड यहाँ पे सपोर्ट निकल के आ रहा है 38,900 पर। फ्रेंड्स, RESISTANCE की बात करें तो यहाँ पर पहला RESISTANCE निकल के आ रहा है 39,800 पर। सेकेंड यहाँ पे RESISTANCE निकल के आ रहा है 40,100 पर। तो फ्रेंड्स, जल्दी से RESISTANCE एंड सपोर्ट को नोट डाउन कर लीजिए, फिर हम डिस्कस करते हैं कि किस प्रकार से इसका यूज करके आपको यहाँ पर ट्रेडिंग करना रहेगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर प्राइस ने जो क्लोजिंग दी है वो 39,395 पर दी है। अब मान लीजिए कि कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर यहाँ पर गैप डाउन ओपनिंग होती है, गैप डाउन ओपनिंग होने के बाद में प्राइस डाउन जाता है, डाउन जाने के बाद में जो हमारा पहला सपोर्ट है इस सपोर्ट लेवल को टच करके और फिर से बाउंस बैक ले लेता है और आधे घंटे की कैंडल ऊपर की साइड में अगर क्लोजिंग दे देती है तो इस कंडीशन में आपको यहाँ पर गलती से भी पुट ऑप्शन को बाय नहीं करना है, आपको यहाँ पर कॉल ऑप्शन को बाय करना रहेगा। अगर प्राइस और डाउन जाता है सपोर्ट के नीचे और आधे घंटे की कैंडल सपोर्ट के नीचे क्लोज दे देती है, ओनली उसी कंडीशन में आपको यहाँ पर पुट ऑप्शन को बाय करना रहेगा। फर्दर प्राइस डाउन जाता है और हमारा जो सेकंड सपोर्ट है इसको भी टच कर देता है। टच करने के बाद में अगर ऊपर की साइड में फिर से बाउंस बैक लेता है और आधे घंटे की कैंडल सेकंड सपोर्ट के ऊपर की साइड में क्लोजिंग दे देती है, ऐसी कंडीशन में आपको यहाँ पर कॉल ऑप्शन को बाय करना रहेगा। अगर प्राइस और भी डाउन जाता है और सेकंड सपोर्ट को भी यहाँ पर ब्रेक कर देता है, ब्रेक करने के बाद में अगर सेकंड सपोर्ट के नीचे एटलीस्ट यहाँ पर वन आवर की कैंडल क्लोज दे देती है, ओनली उसी कंडीशन में आपको यहाँ पर पुट ऑप्शन को बाई करना है। अदरवाइज़ आपको थोड़ा सा वेट करना है। वेट करने के बाद में अगर आधे घंटे की कैंडल हमारे सेकंड सपोर्ट के ऊपर की साइड में यहाँ पर क्लोजिंग दे दे, यानी 38,900 के ऊपर क्लोज दे दे, उस कंडीशन में आपको यहाँ पर कॉल ऑप्शन को बाय करना रहेगा। अब बात करते हैं, मान लीजिए यहाँ पर गैप अप ओपनिंग होता है या फिर ये जो हमारा RESISTANCE है, सपोर्ट है, इसके नीचे कहीं पर भी ओपनिंग हो जाती है। ओपनिंग होने के बाद में प्राइस अप जाता है। अप जाने के बाद में जो हमारा फर्स्ट RESISTANCE है, इस RESISTANCE को यहाँ पर टच करता है। टच करने के बाद में आधे घंटे की कैंडल फिर से बाउंस बैक लेके RESISTANCE के नीचे की साइड में अगर क्लोजिंग दे देती है तो इस कंडीशन में आपको ध्यान रखना है, आपको गलती से भी कॉल ऑप्शन को बाय नहीं करना है। इस कंडीशन में आपको यहाँ पर पुट ऑप्शन को बाय करना रहेगा। अगर यहाँ पर आधे घंटे की कैंडल ऊपर की साइड में RESISTANCE के ऊपर यानी 39,800 के ऊपर क्लोज दे देती है, ओनली इस कंडीशन में आपको यहाँ पर कॉल ऑप्शन को बाय करना रहेगा। अगर मान लीजिए फर्दर यहाँ पर प्राइस अप जाता है और जो कि हमारा यहाँ पर सेकंड RESISTANCE है 40,100, इसको टच करता है। टच करने के बाद में आधे घंटे की कैंडल अगर नीचे की साइड में क्लोजिंग दे देती है, इस कंडीशन में आपको यहाँ पर पुट ऑप्शन को बाय करना रहेगा। अगर अप साइड में क्लोज दे देता है प्राइस 40,100 के, तो इस कंडीशन में आपको फिर यहाँ पर कॉल ऑप्शन को बाय करना रहेगा। तो फ्रेंड्स, जो हमने आपको स्ट्रेटजी बताई है, अगर इसका यूज करके आप ट्रेडिंग करेंगे हमारे बताए अनुसार, तो बिल्कुल आपको यहाँ पर प्रॉफिट निकल के आएगा। आप टारगेट यहाँ पर लेके चल सकते हैं, सेफ साइड 100 पॉइंट्स का आपको आप यहाँ पर टारगेट लेके चल सकते हैं। नहीं तो आप जो नेक्स्ट RESISTANCE या सपोर्ट है उसके अनुसार उसका टारगेट भी आप यहाँ पर लेके चल सकते हैं, अगर आप रिस्की ट्रेडर है तो। तो फ्रेंड्स, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि डेली बेस पे आपको इसी प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। और फ्रेंड्स, अगर आपके पास में डीमैट अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के माध्यम से आप डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। फ्री टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे दिया है, वहां से आप फ्री टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं। अगर आप किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं, हम उस टॉपिक पे भी वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। और अगर आपको कोई भी डाउट है या कुछ पूछना है तो आप कमेंट में कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम आपसे कांटेक्ट करके आपकी क्वेरीज का ज़रूर से रिप्लाई करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड ऐसी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank for watching the video.